पेट में गैस जलन और अपच से राहत पाने की आयूरवेदिक दवा गैस पेट में एसिट का अत्यधिक निर्मान है जब मनुष्य भोजन करता है तो पेट पेट एंजाइम और एसिट जैसे पाचक रसों को स्रावित करता है जो भोजन में मौजूद जटल पदार्थों को तोड़ते है आचन के दौरान एसिट बनता है जो अपशिष्ट पदार्थ के साथ उतसजित होता है कई कारणों से हलके से लेकर गंभीर तक कभी कभी ये एसिड अधिक मात्रा में बन जाता है और पूरी तरह से निकल नहीं पाता है जब ये एसिड पाचन तंतर में रहता है तो ये असहज लक्षन पैदा करता है और इस थिती को एसिडिटी कहा जाता है पैट में गैस जलन और अपच कई हलके कारणों से हो सकते हैं यदि ये नियमित रूप से होते हैं और अधिक समय तक रहते हैं तो इनसे कुछ गंभीर स्वास्थि समस्याएं हो सकती है गैस बनने के साथ अत्यधे कमलता के कारण व्यक्ति को सीने में तेज जलन महसूस होती है और दर्द भी होता है पाचन तंत्र में एसिड के लंबे समय तक रहने से पाचन धीमा हो जाता है इससे अलसब भूखना लगना कमजोरी पेट में एंग्ठन और बार बार सूजन हो सकती है आचन संबंधी समस्याओं के लिए हर्बल उपचार सुरक्षित त्वरित और प्रभावी समाधान है हर्बल एसिडिटी उपचार पेट में अत्यधिक एसिड बनने के कारण होने वाली परेशानी को कम समय में दूर कर देता है यह शरीर से एसिड को बाहर निकालने में भी मदद करता है और इसकी पुनरावृत्ती को रोकता है इस विडियो में हम आपको पेट में गैस जलन और अपच से राहत पाने की आयूरवेदिक दवा के बारे में विस्तार से जानकारी दे रहे है पेट में गैस जलन और अपच से राहत पाने की आयूरवेदिक दवा अर्बोजाइम कैपसूल पेट में गैस जलन अपच और पाचन समबंधी समस्याओं को दूर करने के लिए प्रभावशाली आयूरवेदिक उपचार है यह हर्बल कैपसूल पाचन शक्ती में सुधार करता है और स्वस्थ खाने के पैटन को लाता है यह आयूरवेदिक उपचार पेट की गैस दर्द भारीपन और सूरजन के लिए प्रभावी तरीके से काम करता है हर्बोजा इन कैपसूल एसिडिटी के लिए आयूरवेदिक उपचार है जो समस्या के मूल कारण को संभालता है और अपच की समस्या से राहत प्रदान करता है यह कैपसूल जड़ी बूटियों को पूरक करके पेट की गैस से छुटकारा दिलाने के लिए आयूरवेदिक उपचार प्रदान करता है इन कैपसूल्स में जड़ी बूटियां होती है जो एंजाइम स्राव को उत्तेजित करती है और जटल खाद्य पदार्थों को जल्दी से पचाने के लिए अपनी गतिविधियों में सुधार करती है और एसिड़ी के लिए आयूरवेदिक उपचार प्रदान करती है जटल खाद्य पदार्थ धीरे धीरे पचते है और अत्यदिक एसिड स्राव का कारण बनते है यह जड़ी बूटियां उन खाद्य पदार्थों को भी चयापचे करती है जो पेट फूलने और सूजन की समस्या पैदा करते है यह आयूरवेदिक उपचार नर्म मल प्रदान करता है और नियमित रूप से अपशिष्ट पदार्थों के पूर्ण श्रौच को सक्षम बनाता है यदि अपशिष्ट पदार्थ प्रणाली में रहता है तो यह विश्का निर्मान करता है और अमलता और गैस बनने के कारण पाचन धीमा कर देता है यह हर्बल उपचार संपूर्ण पाचन तंत्र को शुध करने और गैस से लंबे समय तक रहत प्रदान करने के लिए अपशिष्ट पदार्थ के पूर्ण और त्वरित पाचन और नियमित उत्सर्जन को बढ़ावा देता है अर्बोजाइम कैपसूल गैस और अपच की समस्याओं का एक प्राकृतिक इलाज है इसमें जड़ी बूटियों का समावेश होता है जो पोशक तत्वों से भरपूर होती है यह शरीर में वसा और प्रोटीन को जल्दी से पचाने में मदद करता है क्योंकि यह पचने में अधिक समय लेते है गैस और अपच की समस्याओं के लिए हर्बोजाइम कैपसूल स्वच और स्वश्थ पाचन तंत्र प्रदान करता है जो प्रतिरक्षा में सुधार करता है और शरीर को छोटी से बड़ी विमारियों से मुक्त रखता है अर्बोजाइम कैपसूल के बारे में अधिक जानकारी के लिए इस विडियो को अंत तक देखें अर्बोजाइम कैपसूल में मौजूद आयूर्वेदिक जड़ी बूटिया भीम यह सूजन डकार पेट फूलना और कबज के लिए एक अच्छा उपाय है यह पेट की गड़बड़ी को कम करता है और सामान्य भूग को बढ़ाता है अजवाइन यह कबज और अती अमलता के लिए सर्वोत्तम है यह पाचन तंत्र से संबंधित बीमारियों को दूर करता है और सुचारू और आसान पाचन को बढ़ाता है पुदीना यह अपच पेट में इंठन से राहत देता है और एसिडिटी और पेट फूलने से बचाता है यह पेट को शांत करता है निशकर्श अर्बोजाइम कैपसूल में अत्यधिक प्रभावी और शक्तिशाली जड़ी बूटियों का मिश्रन होता है जैसे हिंग, अजवाइन और पुदीना आदी हर्बल प्रकृती के कारण ये हायूरवेदे को प्चार किसी भी उम्र के व्यक्ति द्वारा उप्योग किये जाने के लिए उप्योग्त है और साइड एफेक्ट की चिंता किये बिना इसका उप्योग किया जा सकता है हर्बोजाइम कैपसूल सौ प्रतिशत प्राकृतिक जडीबूटियों से निर्मित एक लाख से अधिक संतुष्ट क्राहत जी एमपी प्रमानेत कुण वता संपून भारत में उपलब्ध प्रोड़क्ट लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर हमारे साथ जुड़े और हमारी आने वाली नई वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए यूट्यूब के बेल आइकॉन को प्रेस करें प्रेस में प्रेस कामाे अजया जुड़झ की बाया गया